Playing-11 हमें पता चल रही है, शार्दुल ठाकुर की जगह आज टीम ने अक्षर पटेल को खिलाया है। तो ये एक बड़ा चेंज है Team India की Playing-11 में। रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली, केएल राहुल, ईशान किशन, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, ये एक बड़ा बदलाव है। शार्दुल ठाकुर की जगह अक्षर पटेल टीम में आए हैं। उसके अलावा कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। तो Playing-11 में जो पाकिस्तान के साथ जो Team India खेली थी उसमें एक बदलाव है, शार्दुल ठाकुर नंबर 8 पर जो शार्दुल ठाकुर खेले थे पिछले मैच में, आज वहां पर अक्षर पटेल को खिलाया गया है। आकाश भाई, किस तरीके से देखते हैं इस चेंज को? Horses for courses?
Horses for courses, that's one. Second, अगर uh, ये हम सबके जहन में था uh, कि क्या जड्डू अक्षर साथ में खेलेंगे uh, और खेलेंगे तो कब खेलेंगे।
हम्म
अब अगर आप यूज सरफेस देखते हैं, आपको लगता है कि यहाँ पर दो की जगह तीसरा स्पिनर भी हो तो काम चल सकता है। जैसे कल कुलदीप ने पांच विकेट चटकाए, उससे पहले जब आपने देखा कि जाडेजा ने तीन विकेट लिए थे नेपाल के सामने, तो कह रहे कि यार ये एक मौका है, let's let's make use of that moment. तो वो बदलाव again yes horses for courses. और अभी वो कपिल ने बात भी की थी कि क्योंकि हार्दिक भी अब बॉलिंग अच्छी कर रहे हैं, तो आप कहते हैं यार अगर जरूरत पड़ी एक और फास्ट बॉलर की तो हमारे पास हार्दिक के रूप में सात आठ ओवर कहीं से मिल जाएंगे।
हार्दिक है,
तो उस दृष्टिकोण से ये करने का प्रयास किया गया। तो आज तो हार्दिक मुझे लग रहा है विकेटें भी लेगा।
बिल्कुल। तो Team India पहले बैटिंग कर रही है, Team India ने टॉस जीता है, रोहित शर्मा ने बैटिंग करने का फैसला लिया है। एक बार फिर से Playing-11 बता देता हूं, क्योंकि Playing-11 में जिस टीम ने पाकिस्तान को नेस्तनाबूद किया था उसमें एक चेंज है, अक्षर पटेल को खिलाया गया है लॉर्ड शार्दुल ठाकुर की जगह।
लॉर्ड, आप बॉल ऑफ the tournament करते रह गए, लॉर्ड शार्दुल बाहर चले गए।
हाँ। नहीं, पर कोई मुझे लगता है कि शार्दुल ठाकुर को, क्योंकि यहां पर स्पिनर्स को मौका देना था और जैसे आकाश भाई ने कहा कि अक्षर पटेल और रविंद्र जडेजा को एक साथ खिलाना चाहती थी टीम, इसलिए अक्षर पटेल आए हैं टीम में।
राइट,
और Team India की जो Playing-11 है वो मैं एक बार आपको फिर से बता दूं, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली, केएल राहुल, ईशान किशन, हार्दिक पंड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। आकाश भाई, जो हम बात कर रहे थे कि Team India को लगातार ये दो दिन में दो मैच खेलने हैं, क्या केएल राहुल को इस मैच में खिलाना सही फैसला है? कल हमने देखा कि उन्होंने कल के मैच में पूरी बैटिंग भी करी, फिर लगभग सात ओवर के अलावा बाकी जितने भी ओवर था उसमें विकेट कीपिंग भी करी। क्या ये केएल राहुल जो इंजरी के बाद वापस आए हैं, एकदम से इनको इतना ज्यादा वर्कलोड देना, क्या ये सही है?
जी बिल्कुल सही है। आज अगर आपको कोई भी अगर मन में शंका हो कि ये पूरी तरह से फिट नहीं है तो आज ईशान को ग्लव्स पहना दीजिए। वो विकल्प आपके पास हमेशा मौजूद रहता है। पर आप ये भी मानकर चलते हैं कि यार फिट हो क्या है ना, अब अब उसके बाद भी बीच में पहले दो मैचेस के लिए उपलब्ध नहीं थे, तो इसका मतलब जब इंजरी हुई थी उसके बाद आपका सर्जरी हुई, उसके बाद आपने रिहैब किया, रिहैब के बाद अपने आप को अपने तैयार किया, तो इस सब घटनाक्रम को निकल गया कुछ चार पाँच छः हफ्ते। तो फिर जब आप खेलना शुरू करते हो तो आप कहते हो कि now he is ready.
अगर रेडी है तो फिर आप अगर वो कोई कंप्लेन नहीं कर रहा है कि कहीं दर्द नहीं हो रहा, कोई निगल नहीं है, कोई समस्या नहीं है, तो खेलना चाहिए, क्योंकि नहीं खेले हैं बहुत समय से यार। और एक बार कॉन्फिडेंस में ना you need to start building, वो फाउंडेशन हो गई। अब फाउंडेशन के ऊपर तीन चार पांच सात मंजिली इमारतें बनानी हैं तो उसके लिए आज से शुरुआत करनी पड़ेगी। कल जो थी वो फाउंडेशन थी, अब जरा इमारत को और खूबसूरत बनाना है।
बिल्कुल, और इस Playing-11 में तीन इंडिया की तरफ से तीन लेफ्ट आर्म स्पिनर्स खेलेंगे। ये जो कॉम्बिनेशन बना है आकाश भाई, इस चीज के बारे में भी कुछ बताइए, कोई वैरायटी।
तीनों राइट आर्म पेसर्स और तीनों लेफ्ट आर्म स्पिनर।
हाँ।
हाँ, एक समय था हमारे पास तीन लेफ्ट आर्म पेसर्स थे हमारे पास, आशीष नेहरा, आरपी सिंह, जहीर खान, सब इकट्ठे खेल जाते थे।
हाँ।
मैंने कहा यार सारे लेफ्टी कैसे हो गए हैं यहाँ पे, अब सारे राइटी फास्ट बॉलर्स हैं और सारे लेफ्टी स्पिनर्स हैं।
और अब एक भी लेफ्ट टीम मिल नहीं रहा है बॉलिंग में, और बार बार यही कह रहे हैं कि कहाँ है लेफ्ट आर्म सीमर।
नहीं नहीं ये ये हाँ अभी एक्चुअली अर्शदीप है, उनको खिलाते नहीं हम। आ, पर इंटरेस्टिंग है कि ये आपने इतने तीन तीन लेफ्ट आर्म स्पिनर खिलाए हैं जिसमें अक्षर और जाडेजा ना ऑलमोस्ट मुझे लाइक फॉर लाइक लगते हैं। आ, बहुत ज़्यादा अंतर मुझे वाइट बॉल क्रिकेट में उनसे नज़र नहीं आता उन दोनों के बीच में। आ, तो मौका दिया जा रहा है कि कभी अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर क्या होगा। हालांकि सामने वाली टीम में आपको करुणा रत्ने मिलेंगे लेफ्टी शुरुआत में, उसका आपको चरित असलंका मिलेंगे लेफ्टी बीच में। आ, तो ऐसा नहीं है कि सारे राइटी हैं, उनके पास कोई लेफ्टी नहीं है, आ, पर फिर भी छह में से चार तो राइटी हैं। और आज हो सकता है कि रोहित भी कहें कोई बात नहीं यार, आज हम ना लेफ्टी के सामने लेफ्टी को करा लेते हैं, हम्म। क्योंकि ये कि रिलक्टेंस जो रहती है, जो हार्दिक पांड्या द कैप्टन में भी दिखी हमें वेस्ट इंडीज में, हमने Rohit Sharma द कैप्टन को भी ये काम करते देखा है, चाहे वो आईपीएल हो या फिर भारत के मैचेस हो, तो उस रिलक्टेंस को थोड़ा खत्म करना पड़ेगा और आज करना पड़ेगा।
जी।
अगर आप खिला ही रहे हो और आज अगर आपने अक्षर को नहीं कराए दस ओवर, तो फिर अगर मौका मिलता है तो, तो फिर आप ये पर्पस फिर बीट हो जाएगा। जैसे आपने अक्षर को नंबर चार पे बैटिंग कराई थी एक मैच में वेस्ट इंडीज में, और बॉलिंग में ना दो ओवर कराए थे, फिर दो ओवर कराए थे।
जी।
मैं कर क्या रहे हो यार, आई मीन इससे अच्छा मत ही खिलाओ ना, क्योंकि आप चार पे बैटिंग कराई उनसे रन नहीं बने, बॉलिंग आपने उनको कराई नहीं, तो आपने मौका तो दे दिया पर उस मौके का कोई फायदा नहीं हुआ था। तो आज उम्मीद यही है कि अगर आप अच्छी परिस्थिति में हैं तो फिर कहो चलिए यार अक्षर ये वाला तेरा मैच है, we want you to get into some rhythm, तो ये रिदम वाला मैच उनके लिए।
बिल्कुल।
मुझे ऐसा लगता है कि आज जैसे बैटिंग ऑर्डर है, अब सिंस पाकिस्तान वाले मैच में हमने देख लिया ये जो बैटिंग ऑर्डर है ये बहुत अच्छे से टॉप ऑर्डर परफॉर्म कर रहा है, तो आपको लगता है कि क्या मतलब इसमें थोड़ा सा फ्लेक्सिबल करके देखेंगे कि क्या हम केएल राहुल को पांच पे या ईशान किशन को पहले या फिर थोड़ा सा ऊपर नीचे करके देख सकते हैं टॉप बैटिंग ऑर्डर को?
एब्सोल्युटली। ये ना बड़ा इंटरेस्टिंग है एक्चुअली, क्योंकि ना जितने भी हम बदलावों की बात करते हैं ना, एक्सपेरिमेंट और फ्लेक्सिबिलिटी, हम कभी ये नहीं कहते कि ऐसा करते हैं रोहित को चार पे भेज देते हैं या फिर हम ऐसा करते हैं कोहली को पांच पे भेज देते हैं। हाँ, मतलब क्योंकि ये लोग तो पक्का ही खेलेंगे ना, एक ने तेरह हजार रन बनाया है, दूसरा दस हजार बनाने वाला है। तो अगर कोई भी खिलाड़ी सबसे ज्यादा वेल सूटेड है किसी और जगह पे रोल परफॉर्म करने के लिए, तो ये सबसे घर के हमारे बड़े हैं, ये काम कर सकते हैं, पर वो नहीं करते। हम हम कहते हैं चलो ऐसा करो बच्चों को इधर उधर कर दो। नहीं, बच्चों को इधर उधर नहीं करना है, उनको एक्चुअली समय चाहिए। तो शुभमन गिल को ओपन करने के लिए समय चाहिए कि करते रहें लगातार। ईशान किशन को अगर आप उनका ऑडिशन पांच पे ले रहे हैं तो फिर पांच पे उनको रखे रखिए। और केएल राहुल ने अभी अभी तो अभी हम इससे पहले वाला सवाल था क्या उनको खिलाना चाहिए, अब अगर अगला सवाल यह है कि क्या उनको बैटिंग भी नीचे कर देना चाहिए, तो वो समस्या यही है कि देखिए बड़ों को करना है ये काम, छोटे बच्चों को एक बेड पे पांच मत बिठा दो, आ, क्योंकि बड़ों को तो अच्छे अपने कुशन वाला चाहिए कि बढ़िया वाले बेड चाहिए सोने के लिए। ना ना, बड़ों को मुश्किल काम करने तो छोटों को थोड़ा पाल पोस के प्यार प्यार से पुचकार के बड़ा करना होता है। वो आपको तो छोटा बच्चा भी पता है, ध्यान से एकदम पुचकार पुचकार के।
अच्छा आकाश भाई, जिस तरीके से बढ़िया स्टार्ट मिला था पाकिस्तान के खिलाफ भी, रोहित और शुभमन दोनों ने फिफ्टीज बनाई और बाद में केएल और विराट ने सेंचुरीज बनाई, उनको ये लग नहीं रहा होगा यार मिस आउट हो गया यार हमारा, तो आज वो मौका है कि दोनों आज सेंचुरी बनाए।
जी वन हंड्रेड परसेंट। ये बहुत बार होता है कि जब आप अच्छी पिच पे खेल रहे हो, पूरी मतलब तीन सौ गेंदें हुई हैं, आपकी विकेटें दो गिरी हैं सिर्फ, और वो तो अच्छा है, फिर भी पचास पचास बनाए थे तो फिर भी दिल में थोड़ा सा सुकून होता है। कहीं वो ओपनर शुरू में आउट हो जाए और बाकी सब तोड़ रहे हो तो ना, मतलब उससे ज्यादा लंबे वो तीन घंटे नहीं होते हैं जब आप बाहर बैठ के देखते हो, कह रहे इतनी पाटा पिच है। तो आज आपको मौका मिला है, पर उतना आसान नहीं होगा। I am still thinking कि स्पिन से अटैक किया जाएगा और शुभमन गिल के लिए आज थोड़ा सा कल के मुकाबले मुश्किल काम होने वाला है, क्योंकि हमने इनको देखा है कि अगर बैट पे बॉल अच्छे से आ रही है तो फिर शाहीन शाह अफरीदी भी हो तो उनको वो उड़ा देते हैं, आ, लेकिन अगर बॉल फंस रही हो आ, तो वो अकील हुसैन भी इनको फंसा लेते हैं, आ, वो मोती भी इनको फंसा लेते हैं, तो फिर उनसे आज आज स्पिन से थोड़ा सा बचना पड़ेगा।
जी
पहले दस ओवर में आपको स्पिन दिखेगी।
बिल्कुल, तो चलिए।
और india की बॉलिंग में अगर फर्स्ट चेंज अगर हम बात करेंगे, पहले बुमराह और सिराज शुरू करेंगे, फर्स्ट चेंज आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि हार्दिक आएंगे या स्पिनर कोई इंट्रोड्यूस किया जाएगा?
देखिए हैरान मत होना कि आज पता चले हार्दिक के हाथ में नहीं गेंद हो, आ, क्योंकि ये कप्तान ये वाला काम करते हैं, आज तीन ही खेल रहे हैं ना फास्ट बॉलर, तो कहेंगे चल हार्दिक ऐसा कर आज तू नई बॉल डाल ले, आ, कि दो तीन ओवर तू डाल ले, उसके बाद मैं सिराज को ले आऊंगा, बुमराह को घुमा लूंगा, पहले दस ओवर में ऐसे काम चला लेंगे।
ओ।
So I won't be surprised कि अगर हार्दिक पांड्या आज नई गेंद से ही बॉलिंग करते नजर।
Zee News.